हाई ग्रियर आज केस वीडियो में हम देखेंगे अठाबोई अठाबोई का मिन्स आखिर क्या होता है तो एक कानुशेशन से समझते हैं वाली जी है मेरा वच्चा है लखी मैं लखी से पूछ रहा हूं .... ''have you tried my memorization tip'' मतलब आपने मेरी memorization याद रखने की जो tip मैंने आप आपको बतायती उसको अपने try किया है तो लखी क्या बोल रहा है, ''yya it worked'' हाँ मैंने किया हैँ इसने काम भी किया and this time I got a better score और इस बार मैंने अच्छा score प्राफ्त किया थे अब यह जो this time है ना इसको आप पहले भी लगा सकते हो लास्ट में भी लगा सकते हो इस तरह से भी बोल सकते हो I got a better score this time या फिर बोल सकते हो this time I got a better score तो फिर मैंने क्या कहा लग्की से आठा बोई, you did a great job आठा बोई मतलब शाबाज बेटे तुमने बहुत अच्छा काम किया तो जब भी बच्चे को encourage करना है उसे बढ़ावा देना है उसका confident build up करना है in that case you can say अठा बोई तो अठा बोई का मतलब एक छोटा सा आप बोल सकते हो well done या फिर सावास इसी तरह से कुछ लोग boy की जगे girl का भी use करते हैं तो लड़कियों के लिए आप अठा गर्ल बोल सकते हो और लड़की के लिए आप बोल सकते हो अठा बोई I hope कि इस वीडियो से आपको अठा बोई का मेंन समझ में आया होगा Thank you